एकच मिशन जुनी पेन्शन हम सब एक है हम सब एक है।
महाराष्ट्र में आज राज्यव्यापी हड़ताल है और वो कर्मचारियों की हड़ताल है। मांग ये है कि पुरानी पेंशन लागू करो। पुरानी पेंशन खत्म किसने की थी? पुरानी पेंशन खत्म की थी अटल बिहारी वाजपेयी जी ने जब वो सरकार में केंद्र में आए थे। इसके बाद बहुत लोगों को समझ में नहीं आया कि जो उन्होंने नई पेंशन जो लागू की थी वो किसी के हक में है या नहीं है। इसको समझने में बहुत लंबा समय चला गया। ये वैसा ही है जैसे कि अच्छे दिन को समझने में या फिर जो निजीकरण होता है उसको समझने में समय लगता है और समझने के बाद बहुत लंबे समय के बाद ये समझ में आता है कि इसका जो असर है वो कितना बुरा है। तो बहुत बुरा असर जब हो गया तब समझ में आया लोगों को कि नहीं, वो नई पेंशन जो उन्होंने लागू की थी जिसका बड़ा खूबसूरत तरीके से उन्होंने बखान किया था वो किसी के हक में नहीं है, किसी के फायदे की नहीं है। यानी कि सब लोग वापस आ गए पुरानी पेंशन को फिर से लागू करवाने की मांग पर। और फिर इस मांग पर सबसे पहले अगर किसी ने गौर किया तो वो राजस्थान सरकार, वहां पे कांग्रेस की सरकार आई, उसने लागू कर दिया। इसके बाद फिर झारखंड ने लागू कर दिया, इस तरह से फिर छत्तीसगढ़ ने लागू कर दिया, पंजाब ने लागू कर दिया और अब हिमाचल प्रदेश ने भी इस ओल्ड पेंशन यानी कि पुरानी पेंशन को लागू कर दिया। लेकिन अब महाराष्ट्र के कर्मचारी इसकी मांग कर रहे हैं और महाराष्ट्र में इस वक्त जो सरकार है वो बीजेपी की सरकार है। हालांकि मुख्यमंत्री शिंदे हैं जो कि एक तरह से शिवसेना के एक अलग गुट के तौर पर जाने जाते हैं, लेकिन उनका कोई बहुत ज़्यादा वहाँ पर महत्व है नहीं, क्योंकि ज़्यादातर जो निर्णय होते हैं वो फडणवीस ही लेते हैं। तो आ, मसला ये है कि इस वक्त जो कर्मचारी मांग कर रहे हैं, सिर्फ यही नहीं, महाराष्ट्र में इस वक्त दो प्रकार के प्रदर्शन चल रहे हैं। एक प्रदर्शन जो है वो कर्मचारियों का तो है ही, लेकिन कुछ दिनों से जो बहुत बड़ा प्रदर्शन है वो किसानों का है और किसान मांग कर रहे हैं कि उनकी फसल का उनको सही दाम मिले। और ये बहुत बड़ा प्रदर्शन है, बहुत बड़ी संख्या में, लाखों की संख्या में लोग इसमें शामिल हो रहे हैं। इससे पहले भी, कुछ साल पहले भी जो है बहुत बड़ी संख्या में लोगों ने एक पूरे हाईवे को, नेशनल हाईवे है जो कि मुंबई की ओर जाता है, उसको पूरा भर दिया था किसानों ने। लेकिन ये इस किसान प्रदर्शन का वैसा असर नहीं हुआ जैसा कि दिल्ली में पंजाब के किसानों ने और बाकी किसानों ने वहां पे प्रदर्शन किया था। उसका जो जिस तरह से असर हुआ वो असर यहाँ पर महाराष्ट्र में क्यों नहीं होता? कारण ये है कि यहाँ पर जो अगुवाई करते हैं वो किसान अगर अगुवाई कर रहे हैं तो वहाँ पर उनके समर्थन में लोग नहीं आ पाते। यहाँ पे लोगों को आ, समझ में नहीं आ रहा है कि किसानों की मांग को पूरा होना कितना आवश्यक है, क्योंकि अगर उन्हें सही दाम नहीं मिलेगा फसलों का तो जिस तरह से प्याज उगाने वाले या लहसुन उगाने वाले या यूपी में जिस तरह से आलू उगाने वाले जो किसान हैं वो बुरी हालत है उनकी, क्योंकि उनकी लागत नहीं निकल पाती और सारा कुछ कोल्ड स्टोरेज मालिक जो हैं वो फ़ायदा कमा जाते हैं, क्योंकि बड़े-बड़े जो गोदाम हैं वो अदानी जैसे बड़े सेठों के हैं। तो जो ये जो सरकार है वो किसके लिए काम करती है, इस पर थोड़ा ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर आप डिमांड तो कर रहे हैं, लेकिन क्या सरकार आपकी बात मानेगी? क्योंकि जिसने ख़त्म किया वही आपकी पुरानी पेंशन लागू क्यों करेगा? क्योंकि फडणवीस पहले भी कह चुके हैं कि इससे सरकार पर बोझ बनेगा। या ये अलग बात है कि उन्होंने अपने जो तमाम जो जो सेठ, जो साहूकार, जो लोग उनके जो दोस्त हैं, उनके तमाम कर्जे उन्होंने माफ़ कर दिए, बहुत सारे लोन उनके माफ़ कर दिए, बहुत सारे उनके जो घोटाले थे उसको दबाने के लिए बहुत कुछ किया, लेकिन वो कर्मचारियों के हित में काम करेगी या नहीं करेगी ये ज़रा मुश्किल बात है, क्योंकि जो नौकरियां खत्म करना चाहते हैं वो कर्मचारियों के हित की बात क्यों करेंगे। यहाँ पर इस वक्त महाराष्ट्र में ये स्थिति बनी हुई है। कांग्रेस भी जो है यहाँ पर इस वक्त एक आंदोलन कर रही है, वो अदानी के खिलाफ आंदोलन कर रही है, वो आवाज़ उठा रही है कि अदानी पर कार्रवाई होनी चाहिए, तमाम सारी जो बातें हो रही हैं, लेकिन वो किसानों के साथ नहीं दिखाई देती, वो एमएसपी को बढ़ाने के आंदोलन में उनका साथ देती हुई नहीं दिखाई देती। वहीं कांग्रेस जो है वो जातिगत जनगणना को लेकर सामने आती हुई नहीं दिखाई देती। अगर जातिगत जनगणना को लेकर के कांग्रेस जो है अगर सड़कों पर आती है तो निश्चित रूप से इसका असर होगा और ओल्ड पेंशन की डिमांड करने वाले इन कर्मचारियों का साथ भी अगर कांग्रेस देती है तो बहुत फर्क पड़ेगा। जो भी दल इन इस प्रकार के जो मांगे हैं उस पर अगर साथ देगा तो निश्चित रूप से उसको लाभ होने वाला है और इस प्रकार के आंदोलनों का असर होगा भी और ये कारगर भी होगा। तो ये स्थितियां इस वक्त महाराष्ट्र में है। अब देखना यह है कि पुरानी पेंशन लागू करने की दिशा में सरकार कहाँ बढ़ेगी, क्योंकि पिछले दिनों एक हड़ताल हुई थी यहाँ पर जो बिजली कर्मचारियों द्वारा की गई थी, जब उसे निजीकरण करने की बात सामने आई थी और बिजली दर बढ़ाने का भी इस वक्त मामला चल रहा है। तो इस प्रकार से जो निजीकरण की बात चल रही थी उस वक्त जो कर्मचारियों ने बहुत बड़ी संख्या में प्रदर्शन किया था और उसका असर हुआ था। इस बार देखते हैं कि क्या होता है।